हेलो दोस्तो मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे के कुरियर केसे करते हैं तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखेगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू मे एक जगा से दूसरी जगा यानकि आपके किसी पार्सल या माल को एक जगा से दूसरी जगा पर भेजने का काम करती है अगर आपको किसी पार्सल या डोक्यूमेंट को किसी के पास भेजना है तो आप पोस्ट ओपिस में जाकर कुरियर करते है लेकिन अगर किसी कारान से पो जरूर बताएगा दोस्तों आप जानते है कि अगर आपको किसी भी चीज को कुरियर करना है और अगर पोस्ट ओपिस भी बंद तो AIP केसे कर सकते हैंची करने में सबसे पहले आपको काम करना है कि आपका अपना पार्सल जो है वो आपको पेक कर लेना है जो भी आप पेजना चाहते हैं उसे जैसे कि अगर आप लेटर देना चाहते हैं तो आपने लेटर को पेक कर दीजिए कोई डोक्यूमेंट आप पेजना चाहते हैं तो उसे ठीक से पेक करें और अगर कोई पेकेज है जिसे आप अच्छे से कुरियर करना चाहते हैं तो सबसे पहले उसकी अच्छ जिसको आप सामान बेड़ना चाहते हो उनका उसके बाद फिर आपको निचे किसी कोने में आपको अपना नाम लिखना है और अपना एड्रेस भी लिख देना है ताकि उनको पता चल सके कि ये सामान किसकी द्वारा आया है दोस्तो उसके बाद आपको अपने सामान या फिर पार्सल को अपने सहर की किसी भी कुरियर सोप पर ले जाकर वहाँ पर दे देना है जैसे कि हम post office में जाके देते हैं वैसे ही अगर post office बंद है तो बहुत सारी courier agency होती है वहाँ जाकर आप इस courier को दे सकते हैं दोस्तो जब आप अपने सामान को courier soap वाले को देंगे तब वो आपको एक पर्ची में नंबर लिखकर दे देगा इस नंबर से आपका सामान ट्रेक करने में आपकी मदद होती है यानि कि ये नंबर जो आपको मिला है वो आपको अपने पास रखना है अगर कोई courier agency बड़ी है तो आप online इस नंबर को डालके अपने courier को ट्रेक भी कर सकते हैं और मान लिजए कि आपने जो पार्सल भेजा था उसको मिला ही नहीं है जिसे आप भेजने वाले थे तो ऐसी situation में भी आप वो नंबर लेके इस agency में जा सकते हैं और उसे ट्रेक करने को कह सकते हैं कि आपका courier का किया हुआ वो क्यूं नहीं पहुंचा ये सारे सवाल आप agency जाके कर सकते हैं इसलिए जो courier सोप वाला जो आपको नंबर देता है पत्ची में उस नंबर को आप संभाल के जरूर रखे ताकि आपको इससे ट्रेक करने में आसानी रहती है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही वीडियो गर आपको पसंद आया हो तो इससे ला वीडियो में अपलोड करू तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और इस वीडियो से संबंदित किसी भी तरह का प्रशन पुछने के लिए नीचे कमेंट करे